नमस्कार दोस्तो मेरे चैनल में आपका फीस्ट स्वागते हैं दोस्तो आज हम शिखेंगे कि अगर एक्सिदेंटली आपके एंडॉइट मोबाइल पे आपने टॉक बैक ऑप्षिन को एक्टीव कर दिया है तो कैसे इसको डिजरबल किया जा सकता है देन लेट स्टार्ट तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा टाचपार ठीक से काम नहीं कर रहा है क्योंकि मैंने टॉक बैक जो ऑप्षिन है उसको ओन कर दिया है तो चलिए कैसी इसको डिजरबल कर सकते हैं वो सीखते हैं तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर मेनू को स असके बाद उसको डबल टैप कैया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेटिंग ऑल्री सिलेक्टेड है तो इसको मैंने डबल टैप किया तो यह Iniपर सब्सक्राइन के अंदर चला गया तो उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं एकसेस्बिलिटी मुझे किया फिर उसे double tap किया तो यह आ गया इसको मैंने okay पर click किया फिर इसको double tap किया तो talkback option बिजेबल हो गया तो आप हम सीखेंगे दूसरा मैथट यह दूसरा मैथट क्या है दूसरा मैथट है आपको सबसे बहले settings में जाना है लेकिन आप settings में जाएंगे कैसे आपकी कोई button या फिक कोई switch काम नहीं कर रहा है आप यहां पर भी देख सकते notification पैनल भी नहीं आ रहा है जाके आप settings में जा सके, तो कैसे आप settings में जाए, तो दोस्तों इसके लिए आपको ये जो back button है, इस back button को press करके रखना परेगा, और उसके बाद आप जब notification panel को नीचे की तरफ लाएंगे, तो चलाएगा, और उसके बाद आप settings में जा सकेंगे, लेकिन इस back button को छोड़ना नहीं, आपको इसको press करके रखना है, तो ही आप इस तरह से settings में जा सकेंगे, और accessibility में जाके clock back option को off कर सकेंगे, अब मेरा touch या भी touch pad ठीक से काम कर रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यह ठीक से काम कर रहा है, यहाँ पर दोस्तों मैं आपके साथ और एक बात share करना चाहूँगा, यह मैंना Micromax की mobile है, और इसकी model number है AQ4502, और इसका जो android version है, वो है 6.0.1, ओके गाईज, थैंक्स पर वाचिंग माई वीडियो, इप लाइक माई वीडियो देन प्लिज शेयार इट, और सब्सक्राइब माचनल, थैंक्यू.